हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए हाथ के बराबर जितने छोटे से कपड़े का यूज़फुल आइडिया लेकर आई हूँ। तो ये ब्लैंकेट का ही कटा हुआ पीस है और मैं इसको सिंगल यूज़ करती, पर मैं इसको सिंगल इसलिए नहीं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसमें ये लाइन दी हुई है। तो इस लाइन की वजह से बहुत दिक्कत है। दिक्कत ये है कि अगर मैं एक पीस बनाऊंगी तो उसमें ये लाइन आ जाएगी और लाइन वाला एरिया जो है थोड़ा सा वीक है। तो मैंने दो पीस लिए हैं, आप एक सिंगल स्क्वायर पीस ले सकते हो और इसको आप सॉफ्ट हैंकी पे भी बना सकते हो। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड की हुई है और उसमें मैंने डिटेल में बनाया बताया हुआ है, तो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो इसको क्या करना है, आप ऐसे डबल फोल्ड कर लीजिए। फोल्डेड साइड राइट साइड में है। अब इस पर लगाएंगे मार्क। तो ये मैं ले रही हूँ 4.5 इंच, तो 4.5 इंच पर यहाँ निशान लगाएंगे। दूसरा निशान लगाएंगे यहाँ पर 2.5 इंच पर। एक निशान यहाँ पर लगाएंगे 2.5 इंच और एक निशान यहाँ पर लगाएंगे 3 इंच पर। अब इस पॉइंट से पॉइंट को मिला देंगे। ये 4.5 इंच हो गया हमारा, ये 3 इंच हो गया और ये 2.5 इंच हो गया। अब यहाँ से हमें राउंड शेप देनी है, तो यहाँ बिल्कुल थोड़ा सा इसे गोलाई दे देंगे। अब इसी तरीके से यहाँ पर थोड़ा सा राउंड शेप यहाँ पर दे देंगे और बिल्कुल ज़रा सा यहाँ पे गोलाई दे देंगे। अब जहाँ जहाँ मार्क किया है यहाँ पे हम कट कर लेंगे। तो जैसे ये पीस पे कट करा है वैसे ही सेम दूसरा पीस भी कट कर लेंगे। तो इसी पे रख लेंगे ऐसे। देखिए हमारे दो बूट एक ही पीस में बन जाएंगे, सिर्फ उस लाइन की वजह से मैंने दो पीस लिए हैं। तो सिंगल एक हाथ के बराबर कपड़ा भी होगा ना तो आपका आराम से ये दो बूट बन जाएंगे। तो इसे भी कट कर लिया इस तरीके से मैंने। ये दो पीस हमारे पास आ, आ गए। अब क्या करना है, सिंपली ऊपर से ऐसे फोल्ड करेंगे और सीधी सिलाई लगा लेंगे। जैसे एक पीस पे करना है वैसे दूसरे पीस पे सिंपल ऐसे फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगा लेंगे। तो इसी तरीके से दूसरे वाले पीस पे भी कर लेंगे। तो दोनों पीस हमारे पास रेडी हो गए। अब डालेंगे इलास्टिक। ये सॉफ्ट वाली मास्क वाली इलास्टिक है, बच्चे के चुभेगा नहीं। ये मैंने लिया है 4.5 इंच इलास्टिक, मैंने 4.5 इंच लिया है टोटल। तो दो इलास्टिक के पीस कट कर लिए हैं मैंने। अब इसको सेफ्टी पिन की हेल्प से इंसर्ट कराएंगे। तो इसका एक साइड जो है अंदर ना चला जाए तो पहले इसको फिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से स्टिच कर लेंगे। अभी सेफ्टी पिन निकाली नहीं है मैंने। अब इसको सेफ्टी पिन को बाहर कर लेंगे और दूसरा साइड भी हम स्टिच कर लेंगे। इससे इलास्टिक अंदर नहीं जाएगी।
ये दोनों मैंने फिक्स कर लिए। इसी तरीके से दूसरे वाले में भी डाल लेंगे। देखिए दोनों में इलास्टिक डल गई है हमारी। अब इसको इस तरह फोल्ड करेंगे और पूरे शेप में सिलाई लगा लेंगे। जिस तरीके से शेप बनना है उसी शेप में हमें स्टिच कर लेना है। तो जैसे एक बूट में स्टिच करेंगे वैसे ही दूसरे बूट में भी स्टिच कर लेंगे। तो बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं छोटे से कपड़े से और न्यू बॉर्न के लिए तो बहुत ही अच्छा है। तो सॉफ्ट हैंके से बनाइए या ब्लैंकेट का छोटा सा पीस मिल जाए तो उससे बना लीजिए। देखिए हमारे दोनों बूट रेडी हो गए। अब इसको पलट के सीधा कर लेते हैं। सारे कॉर्नर्स अच्छे से निकाल लीजिए। देखिए दोनों मैंने पलट लिए हैं और बिल्कुल ये रेडी हो चुके हैं। देखिए कितने ब्यूटीफुल से बने हैं, मार्केट में ऐसे ही मिलते हैं। न्यू बॉर्न के लिए तो बहुत ही अच्छे, न्यू बॉर्न बेबी एक महीने का ही होता है, तो छोटे-छोटे बूट्स आप बना के किसी को गिफ्ट भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you.